हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। और शाम का टाइम है, मैं कर ली हूँ अभी कपड़े चेंज। गर्मी बहुत ज़्यादा है, सितंबर का महीना चल रहा है, लेकिन फिर भी इतनी गर्मी है कि पूछिए मत। तो मैं जा रही थी अभी डिनर बनाने के लिए और डिनर में बनाऊंगी सोयाबीन का keema रखा हुआ है। तो हस्बैंड ने कहा है कि उनको paratha खाना है, उसका स्टफिंग का भरा हुआ। तो चलिए, आज बहुत टाइम के बाद उन्होंने इस तरह के पराठे की मांग की है, तो मैं जा रही थी बनाने के लिए। सोचा आप सबके साथ शेयर कर दूं। तो चलते हैं मेरे किचन में।
और कल के ब्लॉग में एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था, उनका नाम है शायद अंकिता यादव, इसी नाम से उनकी आईडी है। तो उन्होंने कहा था कि आप किराए पर रहते हो या अपना घर है या ससुराल है, कि ये कैसा घर है, मतलब अगर ये अपना घर है तो किचन क्यों नहीं है। तो मेरे पास किचन तो है नहीं, सबसे बड़ी बात। एंड दूसरी बात ये कि मैं किराए पर नहीं रहती हूँ, मैं अपने घर में यानी ससुराल में रहती हूँ। और जो हमारा किचन है वो नीचे वाले फ्लोर में है और मैं सेकंड फ्लोर पे रहती हूँ। तो यहाँ पे किचन नहीं है, बस एक जो अंदर मेरा रूम का बाहरी हिस्सा है ना, वहाँ पे ये एक खुला सा रूम है, छोटा सा बैठक टाइप का। तो बस उसी में मैंने अपना किचन एडजस्ट कर लिया है। एंड दूसरी बात, इससे ज़्यादा मैं कुछ भी नहीं बता पाऊँगी because ये है सोशल मीडिया और मैं सोशल मीडिया पर हर चीज़ शेयर नहीं करना चाहती। तो फ़िलहाल यहाँ गर्मा गर्म पराठे बन रहे हैं और जो स्टफिंग है वो मैं बहुत ज़्यादा ज़्यादा भर रही हूँ because stuffing ज़्यादा है और मुझे paratha सिर्फ दो ही दो बनाना है। और नहीं तो अगर ये बच गया तो सुबह में फिर हस्बैंड को इसी का भरा हुआ सैंडविच या paratha इस टाइप का वो कुछ मांगेंगे। तो मैंने सारी स्टफिंग चार पराठों में ही एडजस्ट कर दी है। एंड दूसरी बात ये कि गोल राउंड शेप वाले जो पराठे होते हैं वो तो फूलते ही फूलते हैं, साथ में जो स्क्वायर शेप वाले पराठे होते हैं उनको भी गोलगप्पे की तरह फुलाना है। तो आज एक बहुत अच्छी सी टिप्स बताऊंगी। तो जो तवा है ना वो बहुत ज़्यादा हाई हो गया था, जिसकी वजह से paratha बहुत ज़्यादा सिक गया है। एंड दूसरी बात ये, मैं यहाँ पे बना रही हूँ स्क्वायर शेप paratha. तो सबसे पहली बात तो एक ख़ास चीज़ इस पराठे में ये होती है कि इसमें हर बाइट में आपको स्टफिंग खाने का मज़ा मिलता है, क्योंकि इसमें चारों कोनों में स्टफिंग अच्छे से एडजस्ट होता हो जाती है। क्योंकि जिस शेप में हम paratha बनाते हैं अगर उसी शेप में हम स्टफिंग को फैलाएंगे तो जाहिर सी बात है जो स्टफिंग है वो चारों कोनों में रहेगी और बिल्कुल भी इधर उधर नहीं होती है, ना ही paratha ये फटता है। और राउंड शेप वाला जो paratha रहता है उसमें जो स्टफिंग होती है वो कहीं ना कहीं कोनों में रह जाती है। और देख सकते हैं कितने बढ़िया फूले फूले और करारे करारे पराठे बन रहे हैं। तो मैं पराठे बना रही हूँ आज घी के, और हस्बैंड की डिमांड है कि उन्हें बटर खाना है तो ऊपर से बटर लगा के दूंगी बाद में, पहले घी के साथ बना रही हूँ। और इस तरह के जो पराठे हैं उन्होंने रेस्टोरेंट में खाए थे, तो इसीलिए उनको ऐसे ही paratha खाना है। तो जो स्क्वायर शेप वाला paratha है वो भी बहुत अच्छे से फूल रहा है। और ये था हमारा रात का डिनर। तो बस यही डिनर कर लिया था हमने केचप के साथ। एक paratha मैंने खा लिया था, दो हस्बैंड ने खा लिए थे।
उसके बाद मैं मिल रही हूँ आप सभी को अगली सुबह नेक्स्ट मॉर्निंग में। तो अभी सुबह का टाइम हो रहा है, घर के सारे काम मैं निपटा के आ गई हूँ। और मैंने जैसे कि अपने पिछले ब्लॉग में भी आप सबको बताया था कि जो थो, थोड़ा बहुत रूटीन है ना वो मेरा चेंज हो गया है। एंड क्या क्या चेंजेस हुए हैं तो मैं जल्दी ही आप सबके साथ शेयर करूँगी कि मैं अभी रूटीन में क्या क्या चेंजेस की हूँ। Because ध्रुव बड़ा हो रहा है तो उसको कुछ चीज़ें सिखानी होती हैं। साथ साथ में मेरा उठने का टाइमिंग भी चेंज हो गया है तो इसीलिए मैं अपना जो रूटीन है वो जल्दी ही आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो जी सुबह की पूजा करने जा रही हूँ और हो गई हूँ अच्छे से तैयार और मैंने लगा रखी है अभी मशीन क्योंकि मेरी दो चार साड़ियाँ थी तो आप सभी को सुबह की सबसे पहले तो हर हर महादेव। उसके बाद आ गई थी सीधा मशीन के पास, यहाँ मैंने मशीन चला के रखा हुआ था। तो बस दो साड़ियाँ मेरी थी और दो शर्ट थी हस्बैंड की, एक जीन्स थी और दो चार कपड़े ध्रुव के थे। तो दोनों अभी तक तो सोए हुए हैं, मैं काफ़ी अर्ली मॉर्निंग उठ गई थी। और सुबह की पूजा की घंटी जैसे ही बजती है, ध्रुव ज़्यादातर उठ जाते हैं, लेकिन आज ध्रुव की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी तो पूरी रात इसने सोने नहीं दिया, क्योंकि इसको ज़ुकाम लग गया है। आइसक्रीम खाई थी बाबूजी ने, बहुत ज़्यादा खा ली थी तो इसीलिए इनको ज़ुकाम लग गया है। तो इनके अभी मैंने हाथ मुँह धुला के ना और टीका लगा दिया है। सुबह की जो आरती है वो दिलवा दी है और मैं ऐसी मतलब रूटीन में आजकल इसके शामिल कर दी हूँ और ये काफ़ी टाइम से हो रखा है मतलब जब भी मैं सुबह की पूजा करती हूँ, ध्रुव उठ जाते हैं तो मैं ज़रूर उसको आशीर्वाद दिलाने ले आती हूँ मंदिर में। और मैंने बना ली है अभी सुबह की ग्रीन टी अपने लिए और मुझे सुबह में कुछ मिले या ना मिले बट ग्रीन टी ज़रूर मिल जाए तो बस दो बादाम खाने के बाद मैं ले लेती हूँ सबसे पहले ग्रीन टी। और इस ग्रीन टी को पीने का जो सुख है ना वो बहुत ही अच्छा होता है। सुबह सुबह इस तरह से ग्रीन टी मिल जाए गरम गरम तो दिन ही बन जाता है। तो चलिए अभी मैं किचन में बनाऊंगी। सबसे पहले तो हेल्दी सा नाश्ता बनाऊंगी और आज काफ़ी टाइम के बाद बनने जा रहा है ये नाश्ता मेरे किचन में। तो कुछ बीन्स रखे हुए थे यहाँ पे, इन्हीं को कट कर लूँ, कट कर लूँगी। और ये बीन्स नहीं है, सॉरी लोबिया है ये शायद। तो आप इसको किस नाम से जानते हो मुझे बताना कमेंट में। हमारे यहाँ इसको लोबिया ही बोलते हैं और हम इसे कच्चा भी खाते हैं, मतलब कच्ची जो फलियाँ होती हैं ना इसकी मीठी लगती हैं तो बहुत ही अच्छी लगती हैं खाने में। और सब्ज़ी भी बहुत स्वादिष्ट भी होती है, साथ में हेल्दी भी होती है। तो एक चॉप कर लूँगी टमाटर, तो आधा टमाटर डालूँगी नाश्ते में और आधा डालूँगी फली की सब्ज़ी में, तो दोनों चीज़ें एक साथ में बना लूँगी। और, और इस तरह से मैं काम करती हूँ ना, सुबह में ही सारे काम निपटा लेती हूँ, यानी जो लंच का रहता है वो भी मैं सुबह नाश्ते के साथ ही बना लेती हूँ। वैसे तो नाश्ता कम ही बनता है, लेकिन जब कुछ अच्छा खाने का मन करता है तो मैं नाश्ता ज़रूर बनाती हूँ। और अभी हस्बैंड भी घर पे ही रहते हैं तो मुझे नाश्ता बनाना भी अच्छा लगता है, बाकी अकेले के लिए मन नहीं होता। तो यहाँ मैंने दो तरह के आलू काट लिए हैं, दो तरह की प्याज है, टमाटर है और साथ में ग्रीन चिली, गार्लिक और अदरक को मैं कूट के डालूंगी और साथ में जो फलियां हैं। और कढ़ाई में डाल दिया है मैंने थोड़ा सा देसी घी। तो सबसे पहले नाश्ता बनाऊंगी और उसके लिए मैंने ले लिए यहाँ पे आटा वाली ये जवे हैं, इसको सवई भी बोलते हैं कुछ लोग, तो ये भुने हुए ही होते हैं, बस थोड़ा सा इसको हल्का सा घी में रोस्ट कर लूँगी, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो धीमी धीमी आंच पे ना मैं जबे भुनने के लिए डाल आई थी और कपड़े ना धुल गए थे, तो मैंने सोचा फटाफट से डाल आती हूँ, क्योंकि अचानक से मौसम ख़राब हो जाता है और बस थोड़ी देर की धूप लग जाएगी ना साड़ियों को तो वो जल्दी सूख जाएंगी। तो बस इनको तय करके रख दूँगी तो फटाफट से ये काम भी हो जाएगा।
तो
सुबह के लगभग नौ बजे तक मैं सारे काम निपटा लेती हूँ, कपड़े धुलना, सुखाना, खाना बनाना, ये सारे काम मेरे हो जाते हैं। लेकिन जिस जब ध्रुव की थोड़ी बहुत तबीयत ख़राब होती है ना, तभी थोड़ा सा रूटीन मेरा गड़बड़ा जाता है। और अभी सिर्फ थोड़ा सा ही लग रहा है मुझे कि उसको खांसी जुकाम हुआ है, क्योंकि उसको नज़ला सा दिख रहा था मुझे, और धीरे धीरे अभी खांसने भी लगा है। तो मेडिसिन तो मैं आज नहीं लूँगी, क्योंकि खांसी जुकाम में दवाई थोड़ा कम ही देती हूँ मैं उसको, नहीं तो और प्रॉब्लम्स हो जाती हैं उसे, फीवर जैसे या फिर खांसी या फिर कुछ और प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसीलिए अभी तो मैं उसको ऐसे ही ठीक करने की कोशिश करूँगी। नज़ल स्प्रे मंगवा ली है मैंने, और साथ में थोड़ा सा एक जो खांसी का टॉनिक रहता है ना वो मंगवा लिया है, ताकि अगर ज़्यादा खांसी होगी तो मैं उसको दे दूँगी। उसके बाद जी नाश्ता बन गया है, यहाँ नाश्ता बन रहा है सॉरी, और मैंने इसमें गार्लिक भुना है और ये ध्रुव के पसंद के बना रही हूँ मैं, तो इसमें अदरक और गार्लिक की मात्रा मैंने ज़्यादा डाली है ताकि जो जुकाम है ना उसकी ठीक हो जाए। और साथ में इसमें टमाटर और हरा मिर्च डाला है। तो जब मैं उसको खाने के लिए दूंगी तो ये सारी चीज़ें निकाल दूंगी मैं, और वो कुछ भी नहीं खाता है, ना ही फल ही खाता है, तो बस एक ये है कि फ्लेवर मिल जाएगा बच्चे को इन चीज़ों का। और थोड़े थोड़े इसमें मसाले डालूंगी, रेड चिली और धनिया पाउडर है, हल्दी पाउडर है, एंड थोड़ा सा अमचूर भी डालूंगी, और साथ में दोनों ही नमक डालती हूँ मैं। तो बस इसको हम मसाले को ना हल्का सा भून लूँगी ताकि अच्छे से इसमें जो सब्जियाँ हैं ना इसमें अच्छे से बैठ जाए मसाला। और कल कुछ व्यूवर्स के ये भी कमेंट आए थे मुझे कि आप अपना जो होम टूर है वो दीजिए, यानी जो ससुराल का घर है उसका होम टूर दीजिए। और ये जो कमेंट है ये भी मेरी उन्हीं सब्सक्राइबर ने किया था, अंशिका यादव ने। इससे पहले भी कई सारे सब्सक्राइबर मुझे मुझे कमेंट कर चुके हैं कि आप हो, अपना होम टूर दीजिए ससुराल का, because मायके का जो होम टूर है वो मैं दे चुकी हूँ दो बार आप सभी को, और आप सबने काफ़ी प्यार भी दिया है उस वीडियो पर। और रही बात ससुराल की, तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगी जल्दी से जल्दी आप सबको होम टूर दूँ, क्योंकि मेरी जो फैमिली है वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रही है मेरा घर देखने के लिए। तो उससे पहले जी मुझे होम टूर के लिए बहुत सारी तैयारियां करनी पड़ेंगी, because मैं हूँ अकेली वीडियो शूट करने के लिए, और मैं ये चाहती हूँ कि वीडियो कोई और शूट करके दे और मैं एक एक चीज़ आप सभी को बारीकी से बताऊँ, समझाऊँ। तो वैसे तो मेरे घर में ऐसा कुछ है नहीं जो आप सबको मैं दिखाऊँ, सब कुछ बहुत छोटा सा ही है, लेकिन अच्छा है, बहुत अच्छा है। बट आपका हक बनता है, मैं जहाँ रहती हूँ, जहाँ मैं ब्लॉग बनाती हूँ, शूट करती हूँ, उस घर को पूरी अच्छी तरह से आपको देखना। और पूरा घर जब हम देख लेते हैं ना तो फिर वो हमें अपना सा लगता है, साथ साथ में उस इंसान से हम दिल से जुड़ जाते हैं, तो इसीलिए हमें लगता है कि हम उसके घर को पूरी तरह से देखें। तो हाँ, मैं मानती हूँ, मैं आपकी भावनाओं की कद्र करती हूँ और मैं ज़रूर से ज़रूर आप सभी को अपना होम टूर वीडियो ज़रूर दूँगी। बस आप थोड़ा सा इंतज़ार करिए, ज़्यादा जल्दी नहीं हो पाएगा। तो फ़िलहाल यहाँ सब्ज़ी भी बन गई है, उधर नाश्ता बन गया है और दोनों को ही बीच बीच में चला दे रही हूँ। और जैसे ही जो सेवइयाँ हैं उनका पानी सूख जाता है ना, तो मैं इसमें या थोड़ा सा बटर या फिर थोड़ा सा देसी घी डाल देती हूँ, इससे टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा। तो उधर मैंने चाय चढ़ा दी है और जो सेवई है ना वो बन गई है और इधर जो सब्ज़ी है वो भी भुन गई है। तो बस अभी इसमें मसाले नहीं डाले हैं मैंने, बस सब्ज़ी को थोड़ा सा कुक किया है एटी परसेंट, क्योंकि मसाले डालने के बाद ये सब्ज़ी बहुत जल्दी पक जाती है, इसका पानी बहुत जल्दी गल जाता है और मसालों को पकने में देर नहीं लगती है, बस दस मिनट में ये पक जाएंगे। तो इसीलिए पहले सब्ज़ी को पका लेना ही अच्छा रहता है। और ये सब्ज़ी ज़्यादातर लोग कुकर में भी बनाते हैं, बट कढ़ाई की सब्ज़ी तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो बस ये भी बन के तैयार हो जाएगी और जो मेरा दिन भर का काम है वो नौ साढ़े नौ बजे तक ही आज फिनिश हो जाएगा। और अभी आ गई हूँ मैं वीडियो के एंड पर। तो सुबह का नाश्ता बन गया है, बस चाय बना ली है यहाँ गर्मा गर्म अदरक वाली, और ध्रुव को भी पिलाऊंगी आज थोड़ी सी चाय। और चाय मैंने आज एक्स्ट्रा बनाई है क्योंकि आज चाय पीने का ज़्यादा मन कर रहा है अदरक वाली, और ज़ुकाम सा लगा है ध्रुव को तो उससे मुझे भी हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो मैं यहीं पर एंड कर रही हूँ। मिलूंगी आप सभी से कल के एक और अच्छे से ब्लॉग में। आशा करती हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। मैं मिलूंगी एक और ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all and Har Har Mahadev.